नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल nursing school में। तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। और आज की जो न्यूज़ है हमारे जो चैनल पे वो Rml से रिलेटेड है। Rml के जितने भी बच्चे भी एग्ज़ाम दिख रहे हैं वो इस न्यूज़ को ज़रूर सुनें कि एग्ज़ाम के बाद से लेके अभी तक क्या-क्या हुआ है और क्या-क्या हो रहा है, वो सब न्यूज़ मैं आज आपको मैं इस चैनल पे इस वीडियो के माध्यम से दूंगी। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो सभी न्यूज़ और क्लासेस और जॉब अलर्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें एंड साइड का बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें दोस्तों। तो आज आप सामने न्यूज़ का आर्टिकल देख ही रहे हैं। ये न्यूज़ का आर्टिकल मैंने स्क्रीनशॉट लिया है जो कि लोहिया का है। लोहिया लिखा है न्यूज़ के हेडिंग में, लोहिया की नर्सिंग भर्ती परीक्षा सात केंद्रों में रद्द कर दी गई है। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। यहाँ पे मैंने उसमें टैप किया था तो उसमें ऐसी न्यूज़ आई थी, उसमें बोला गया है लोहिया संस्थान में नर्सिंग भर्ती परीक्षा विवाद में आ गई है और देश भर में 92 सेंटर्स थे जिनको गुरुवार को नर्सिंग की भर्ती की परीक्षा थी, जिसमें से 58 सेंटर जो यूपी में थे और ऑनलाइन परीक्षा के लिए जो कंप्यूटर ने धोखा देना शुरू कर दिया। इसमें क्या हुआ, जितने भी कैंडिडेट्स हैं वो गुस्से से भड़क उठे और दोबारा परीक्षा कराने की मांग करने को लेकर प्रदर्शन करने लग गए और संस्थान प्रशासन ने परीक्षा बोर्ड के सदस्यों के साथ बैठक भी की है और पर्यवेक्षक की रिपोर्ट के आधार पर सात केंद्रों की दोनों पाली यानी कि दोनों शिफ्ट की जो परीक्षा है वो रद्द कर दी गई है। और जो संस्थान प्रशासन है इन सेंटर में दोबारा परीक्षा कराने का फैसला लिया गया है, जिसमें तीन हज़ार छः सौ अस्सी अभ्यर्थी दोबारा एग्जाम देने वाले हैं। ठीक है, और यहाँ पे हेडलाइन में थोड़ा सा लिखा था कि सर्वर ठप हो चुका है, तकनीकी खराबी से रद्द करनी पड़ी परीक्षा और जल्दी ही नई परीक्षा की तारीख भी घोषित की जाएगी। और उसी के साथ एक न्यूज़ और है, यहाँ तक एक न्यूज़ में ये भी आया था कि केंद्रों पर बैठाने तक की व्यवस्था नहीं थी कैंडिडेट्स को। अगर बैठाने की व्यवस्था नहीं थी तो फिर एडमिट कार्ड किस बेसिस में भेजे गए थे? क्योंकि एडमिट कार्ड भेजने के बाद तो अंदाज़ा हो जाता है कितने कैंडिडेट्स हैं, फिर भी बैठाने की व्यवस्था नहीं थी, कैसे? लखनऊ वरिष्ठ संवाददाता ने बताया है कि लोहिया की नर्सिंग परीक्षा के केंद्र बनाने बड़ी लापरवाही उजागर हुई है। सौ कंप्यूटर वाले परीक्षा केंद्र में उससे ज़्यादा छात्रों को एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया था और छात्र जो हैं केंद्र पहुंचे तो बखेड़ा खड़ा हो गया और केंद्रों में सभी परीक्षा के जो कितने भी कैंडिडेट्स हैं उनको बैठाने की व्यवस्था ही नहीं थी वहाँ पे। और परीक्षा शुरू होने के बाद भी जब छात्रों को कंप्यूटर ही मिले नहीं तो उनको गुस्सा भड़क गया और लोहिया से भेजे गए जितने भी पर्यवेक्षक को बंधक बना लिया। उसके बाद ये खुलासा हुआ कि पर्यवेक्षक की रिपोर्ट में हुआ है लोहिया संस्थान की तरफ से गठित हाई पावर जो है, लोहिया संस्थान की तरफ से जो हाई पावर की कमेटी गठित हुई है वो हर पहलू पर जांच कर रही है और अलीगढ़ में परीक्षा केंद्र बनाने में बड़ी लापरवाही उजागर हुई है और केंद्र में सौ कंप्यूटर थे, इसके बावजूद छात्रों का प्रवेश पत्र जारी कर दिए थे। जब पता था सौ कंप्यूटर हैं उस केंद्र में तो एडमिट कार्ड उससे ज़्यादा क्यों वहाँ पे उन्होंने दिए। और इस तर, इस प्रकार के कई परीक्षा केंद्रों में कंप्यूटर ने धोखा दिया था और आरोप है कि नर्सिंग भर्ती परीक्षा में बायोमेट्रिक हाजिरी अभ्यर्थी की जांच पड़ताल में भी कोताही बरती गई है, यानी कि लापरवाही। और शिकायतें लोहिया संस्थान प्रशासन को प्राप्त हुई हैं कि इन्होंने सिक्योरिटी भी का कुछ खास नहीं रखी थी, ठीक है। एंड यहाँ पे लिखा भी है परीक्षा नर्सिंग भर्ती परीक्षा सीसीटीवी में खुलेंगे राज। गड़बड़ी के बाद संस्थान प्रशासन ने जांच के लिए सीएमएस डॉक्टर राजन भटनागर की अध्यक्षता में हाई पावर कमेटी बनाई गई है और परीक्षा की निगरानी के लिए संस्थान प्रशासन ने 62 पर्यवेक्षक तैनात किए गए थे और ये पर्यवेक्षक संस्थान के वरिष्ठ डॉक्टर हैं, ठीक है। और इनकी रिपोर्ट को भी कमेटी के आधार बनाएगी और पर्यवेक्षकों ने मोबाइल कैमरे में वीडियो फोटो में भी सेंटरों की बदहाली कैद की है, यानी कि जितने भी पर्यवेक्षक थे उन्होंने एग्ज़ाम सेंटर में अपनी वीडियो और वहाँ की वीडियो और फ़ोटोज़ को भी ली है, जिसमें देखा है कि कितनी लापरवाही और बदहाली वहाँ पे मौजूद थी। और ईमेल में भी पचास से ज़्यादा शिकायतें मिली हैं और अहम बिंदुओं पर भी कमेटी जांच कर रही है फ़िलहाल में अभी। तो देख सकते हैं आप कैसे यूपी की एग्ज़ाम की व्यवस्था है और यूपी सरकार कितनी लापरवाही के साथ यहाँ पे अपनी एग्ज़ामों को कंडक्ट करवाती हैं। और यहाँ पे हम सारे बच्चे जितने भी कैंडिडेट्स हैं इतनी मेहनत करते हैं, पढ़ाई करते हैं और उसके बावजूद भी यहाँ पर कोई भी संस्थान का कोई भी ये अपनी लापरवाही हमेशा बनाए रखते हैं। ये पहली बार नहीं हुआ है, हर एक एग्ज़ाम में कुछ ना कुछ ड्रामे ज़रूर होते हैं। आपने हमेशा देखा होगा हर एग्ज़ाम में कुछ ना कुछ गड़बड़ी ज़रूर होती है। कभी पेपर पेपर तो हर बार का लीक होता है, कभी ऐसा कोई एग्ज़ाम नहीं है जहाँ पे पेपर लीक ना हुआ हो। पेपर लीक होता है, रिज़ल्ट में गड़बड़ी होती है, पैसे खाते हैं, यहाँ कुछ ना कुछ ज़रूर चलता है। तो आप देख सकते हैं Rml में कितनी ज़्यादा परेशानियाँ हो चुकी हैं। और कुछ साथी हैं और भी तीन हज़ार समथिंग को जो एग्ज़ाम फिर से देंगे, तो उनकी एग्ज़ाम की तैयारी फिर से आप चालू कर दें। और जितनी भी एग्ज़ाम तैयारी कर रहे हैं वो ऑनलाइन क्लासेस ज़रूर लें। ऑनलाइन क्लासेस मैंने पहले से अपलोड कर रखी है, विज़िट करके चेक कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, thank you so much video को एंड तक देखने के लिए। कोई भी नया अपडेट आएगा Rml staff nurse से रिलेटेड तो आपको सबसे पहले चैनल पर दिया जाएगा और उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना दोस्तों, वीडियो को लाइक भी कर देना और आगे दोस्तों तक शेयर कर देना। Thank you so much video को एंड तक देखने के लिए। तब तक के लिए good bye and take care.